अलो मार्डिया फ्रेंड्स दिस इस इस निश्मान दिक्षित एक बार फिर से मार्केट अपडेट्स में आपके साथ आज मार्केट में एक डीप करेक्शन आपको देखने को मिल रहा है लगबक लाज कैम इंडेक्स धाई परसंट की गिरावट के साथ मिट कैप में भी सवा दो परसंट की गिरावट और तो 1.2 परसंट की गिरावट और सबसे ज्यादा गिरावट बैंकिंग स्टॉक्स में देखने को मिली बैंक निफ्टी लगबक साथे तीन परसंट डाउन और जैसा कि आप पिछले चार पांद दिन से देख भी रहे हैं ज़ादा तर दिगज शेयर अपना बाई बैक उफर लेके आ रहे हैं विप्रो का बाई बैक आया था टीसे का बाई बैक आया था और कुछ-कुछ IT सेक्टर में अच्छी न्यूज आई थी प्लस रिलाइंस में बहुत सारी अच्छी न्यूज आ रही हैं बीच-बीच में इंविस्मेंट्स आ रहे हैं रिलाइंस रिटेल बिजनस को फुचर ग्रूप का अक्वाइर कर रहा है और SDFC के लिए कुछ अच्छी खबर थी तो इस तरह से किसी तरह से पिछले 5-6 दिनों से लाज Int realmente ने अपने आपको hold किया हुआ था गिरावट्स अलेकिन आज मार्केट की उस ग्लोबल sup intuitive होने की विज़े सेघ्रियाद स्टैज्च आपको बचा नहीं पाया और कंभी 10% की भारी किरावट दर्च करी गई हम लोग दीरे-दीरे यूएस एलेक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं और आज की वीडियो में हम लोग ये भी डिसकस कर लेते हैं कि यूएस एलेक्शन का इंडियन एकॉनमी पर क्या इंपक्ट पढ़ेगा पढ़ सकता है या ग्लोबल यूरोप या अम सबसे जदा दू कि क्योंकि अमेरिका इस समय एक्णॉमिकल शुपर पावर है। अमेरिकन मुद्रा डॉलर वर्ड में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली मुद्रा है तो डॉलर का इंफलेंस और उसके बाद फिर यूरो का काफी पॉपलर मुद्रा है तो यूरोप in कड कि अगर अमेरिकन मार्केट में अमेरिकन मार्केट को छीक आती है तो यहां पर निमोनिया हो जाता है ऐसे संकेट देखने को मिल रहे हैं कि साइद अमेरिका की जनता इस बार जो बाइडन को पसंद कर रही है जो बाइडन ज्यादा तर लोगों की पसंदीदा कैंडिडेट है हैं क्योंकि लोग साइट डोनल्ड ट्रम्प की काम से कुछ ना खुश नहीं है लेकिन मार्केट यह चाहती है कि डोनल्ड ट्रम्प रिपीड करें और जो बाइडन ना है क्योंकि जो बाइडन की जो पॉल्सी हैं वो जनरली इस तरह की हैं कि वो साहत कॉर्पेट पर टैक्स इंपोस करेंगे सोसिलिस्ट हैं वो साहत प्रो गरीब हैं मतलब वैसे तो अमेरिकन एकॉनमी में बहुत जादा गरीब होते नहीं है फिर भी मतलब वो आम जनता के लिए ज्यादा कंसर्ण रग अंच्छा संकेश जाएगा लेकिन अगर जो बाइडन जीतते हैं तो साएथ मार्केट उतना पसंद नहीं करेंगी तो अगर अमेरिकन मार्केट में कुछ करेक्शन आता है डेफिनेटली इंडियन मार्केट में भी कुछ ना कुछ करेक्शन आएगा और पूरी दुनिया उससे चूती नहीं रहे सकती है तो हमें अमेरिकन प्रेजिडेंट के एलेक्शन का विशबरी से इंतजार है और इस तरह से आपन आईए Sectors की बात कर लेते हैं आपकी स्क्रीन पे Нifty 50 Large Cap Index 10.5% correction, Nifty Next 50 1.7% का Approx करेक्शन, Nifty Top 100 Overall 2.3% का करेक्शन है, Nifty 500 में 2.19 % का करेक्शन है, Mid Cap 32% की गरावत और different sectors की देखें, तो बैंकिंग सेक्टर लगबग 3% डाउन, और्टो 1.2% डाउन, फैनेशल सर्विसेज अप्रॉक्स 3% डाउन, FMCG में 1% की गिरावट, IT में अप्रॉक्स 3% की गिरावट, मेडिया अप्रॉक्स 3% की गिरावट, मैटल 10% की कमजोरी, फार्मा में 1.85% की गिरावट, PSU बैंक्स, अप्रॉक्स 3%, निप्टी प्राइवेट बैंक्स 3,5 के असपर्स और निप्टी रियल्टी 2.5% की गिरावट के साथ बंद हुए हैं, तो ये सारे कुछ सेक्टर हैं, आपने देखा होगा, across the sectors तगली गिरावट थी, और अब साथ मार्केट इधर 4.5 दिनों की गिरावट के बाद आपको एक मंडे से या अगर इधर 2.4% की और गिरावट आती है, तो हमें एक अच्छे लेवल देदेगी, जहां से हम वापस अपनी थोड़ी थोड़ी बाइंग स्टार्ट कर सकते हैं, अगर हमें 100 रुपे लगाने हैं, तो हम एक एक दो दो रुपे करके वापस investment करना है, स्टार्ट कर सकते हैं, correction के साथ साथ, जैसे जैसे correction आएगा, तो हमें एक एक दो दो परसंट करके वापस purchase करना चाहिए, दिगजों का मानना है कि साथ Friday को थोड़ा और correction आपको देखने को मिल सकता है, और अभी जो market में trend चलना था, buy on dips, तो उसकी जगे साथ जो trend है, लेकिन long term investor के लिए जैसा मैंने आपको बताया, अगर आपको 100 रुपे लगाने हैं, तो आपको एक एक परसंट, दो दो परसंट करके गिरावट में, एक एक दो दो परसंट की गिरावट के साथ invest करना चाहिए, तो यह सबसे इच्छी strategy हो सकती है, आने वाले कुछ दिनों के लिए, तो अपना समय देने के लिए बहुत शुक्रिया, और कल हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत को बहुत कि अशो सकता है, और कि अबदे एक दूसी है, अब्सक्रिया लाएब कर दो दोद्व़ करने के लिए आता है, आने हैं पम लोग आने के लिए लगएड़ सर्वाब हैं और कि यह सुआ हैं भाले कर दोऴ मिलते हैं तो आने में आप पमस्मत दोभ़ा लूशब